सबसे पहले हम ये समझते हैं कि भाई आज का जो एडिटोरियल है वह किस मुद्दे पर आधारित है। तो हुआ क्या है कि आंध्र प्रदेश के सीएम वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने एक न्यायाधीश के खिलाफ बहुत ही गंभीर आरोप लगाए हैं, लेकिन इन आरोपों को सुप्रीम कोर्ट ने पूरी तरीके से एक इंटरनल इंक्वायरी कंडक्ट करके खारिज कर दिया। इसी संबंध में इस एडिटोरियल में हम बात करने वाले हैं। इन हाउस सीक्रेट्स। देखो, इन हाउस का मतलब होता है कि भाई कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, कोई भी कंपनी है, उसके अंदरूनी जो कुछ किया जाता है ना, जैसे कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके भीतर कोई ट्रेनिंग होती है या फिर कोई इंक्वायरी कंडक्ट की जाती है, यानी कि बाहर का कोई हस्तक्षेप नहीं होता, आंतरिक रूप से जब कुछ किया जाता है किसी ऑर्गेनाइजेशन के भीतर तो उसके लिए हम कहते हैं इन हाउस सीक्रेट्स का मतलब हो गया एक तरीके की गोपनीय बातें। तो यही इस एडिटोरियल में हम चर्चा करने वाले हैं कि भाई हुआ क्या, आंध्र प्रदेश के सीएम वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने एक न्यायाधीश के खिलाफ बहुत ही गंभीर आरोप लगाए और इन आरोपों को क्या किया गया, इंटरनल इंक्वायरी कंडक्ट की गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा और इन आरोपों को खारिज कर दिया गया। तो उन सीक्रेट्स के बारे में ये एडिटोरियल है। Supreme Court must waive confidentiality rule. Waive, waive का मतलब है जाने देना, कि भाई कॉन्फिडेंशियलिटी का मतलब होता है गोपनीयता। रूल एंड डिस्क्लोज, डिस्क्लोज का मतलब होता है ओपन करना, सामने लाना। Reasons for rejecting Andhra Pradesh CM's charges का मतलब है आरोप। तो एडिटोरियल कहता है कि भाई सुप्रीम कोर्ट को इस बात को जाने देना चाहिए। किस बात को जाने देना चाहिए? भाई सुप्रीम कोर्ट का क्या होता है, कॉन्फिडेंशियलिटी रूल होता है, गोपनीयता का रूल, कि कुछ बातें हैं, कुछ मुद्दे हैं जिनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट गोपनीयता कायम रखता है। तो एडिटोरियल कहता है कि भाई आंध्र प्रदेश के सीएम ने जो चार्जेस लगाए हैं, जो अभियोग लगाए हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया, खारिज कर दिया। तो सुप्रीम कोर्ट को भाई क्यों खारिज किया इन चार्जेस को, उन रीजंस को सुप्रीम कोर्ट को क्या करना चाहिए, ओपन करना चाहिए, डिस्क्लोज करना करना चाहिए। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ये जो गोपनीयता का नियम है इसको सुप्रीम कोर्ट को जाने देना चाहिए, है ना, इसको हटा, इसको हटा दे, हटाते हुए और उन कारणों को बताना चाहिए कि भाई क्यों आंध्र प्रदेश के सीएम के द्वारा जो चार्जेस लगाए गए थे उन आरोपों को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज किया। The Supreme Court has dealt with, deal with का मतलब होता है पेश आना, निपटना। ग्रेव का मतलब होता है गंभीर, कि भाई एक ग्रेव मैटर कंसर्निंग जो कि संबंधित है। Issues of judicial propriety, propriety का मतलब होता है आचरण। विद कैरेक्टरिस्टिक ओपेकनेस, कैरेक्टरिस्टिक का मतलब है गुण, विशेषता। ओपेकनेस, ओपेकनेस का मतलब होता है अस्पष्टता, है ना, ओपेकनेस का मतलब है अस्पष्टता, अपारदर्शिता। तो सुप्रीम कोर्ट ने निपटा, है ना, सुप्रीम कोर्ट ने डील किया, एक बहुत ही गंभीर मुद्दा था, ग्रेव मैटर, जो कि संबंधित था, है ना, जो कि किन मुद्दों से संबंधित था, न्यायिक आचरण, यानी कि इस पूरे की पूरे मुद्दे में क्या हुआ कि जो आंध्र प्रदेश के सीएम हैं उन्होंने न्यायाधीश के आचरण पे सवाल उठाए। तो इस पूरे की पूरे मुद्दे को सुप्रीम कोर्ट ने डील किया, बहुत ही गंभीर मुद्दा था ये, विथ कैरेक्टरिस्टिक ओपेकनेस, है ना, विशेषता के साथ, है ना। क्या है सुप्रीम कोर्ट की विशेषता? बिल्कुल ही अस्पष्टता के साथ, यानी कि इस मुद्दे को पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने पारदर्शी रूप में सॉल्व नहीं किया। इट हैज डिसमिस्ड, क्या किया सुप्रीम कोर्ट ने? अ कंप्लेंट, कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने डिसमिस कर दी, खारिज कर दी क्या? एक कंप्लेंट, एक शिकायत, जो कि किस ओर से, कहां से की गई थी शिकायत? From Andhra Pradesh CM Y S Jagan Mohan Reddy, कि आंध्र प्रदेश के CM Y S Jagan Mohan Reddy की तरफ से कंप्लेंट आई थी, उस कंप्लेंट को सुप्रीम कोर्ट ने डिसमिस कर दिया, खारिज कर दिया। कंटेनिंग, अब उस जो कंप्लेंट थी उस कंप्लेंट में क्या शामिल था? कंटेन मतलब शामिल होना, एक्सप्लोसिव का मतलब होता है बहुत ही विस्फोटक, बहुत ही जबरदस्त अलीगेशन, मतलब बहुत ही जबरदस्त आरोप लगाए गए थे इस कंप्लेंट में। किसके खिलाफ? Against CJI designate justice N V Ramana. CJI chief justice of India ने जिन्हें नामित किया है, है ना, कौन है? Justice N V Ramana. तो इस कंप्लेंट में वाई एस जगन मोहन रेड्डी की कंप्लेंट में एन वी रमन्ना जो जस्टिस हैं इनके खिलाफ बहुत ही संगीन आरोप लगाए गए थे। बट डिक्लाइंड टू डिस्क्लोज, तो सुप्रीम कोर्ट ने इस याचिका तो खारिज कर, इस याचिका को खारिज कर दिया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया। टू डिस्क्लोज का मतलब है ओपन करने से, स्पष्ट करने से। द फाइंडिंग्स, फाइंडिंग्स का मतलब होता है कि भाई क्या क्या परिणाम है, क्या क्या नतीजे निकले, आपने कोई जांच की तो, है ना। The findings of an in house inquiry, भाई सुप्रीम कोर्ट ने जो mister Y S Jagan Mohan Reddy की कंप्लेंट है इसको खारिज किया, तो खारिज ऐसे ही नहीं कर दिया, सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, एक इन हाउस इंक्वायरी कंडक्ट की। इन हाउस इंक्वायरी यानी जांच, कि भाई एक अंदरूनी जांच सुप्रीम कोर्ट ने की, एक कमेटी बनाई, उस कमेटी के द्वारा आंतरिक जांच की गई पूरे की पूरे मामले की, लेकिन उसके नतीजे जो थे, उसकी जो फाइंडिंग्स जो थी, उनको ओपन करने से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया। The rejection was disclosed on the court's website, कि भाई रिजेक्शन का मतलब है खारिज कर देना, किसी बात को अस्वीकार कर देना। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस कंप्लेंट को रिजेक्ट कर दिया, है ना। इसका खुलासा कहाँ पे किया गया? Was disclosed on the court's website, कि भाई अदालत की जो वेबसाइट है, है ना, उस वेबसाइट के ऊपर इस कंप्लेंट के रिजेक्शन का खुलासा किया गया। ऑन द डे, किस दिन? On the day C J I S A Bobde recommended. वो किस दिन किया गया वेबसाइट पे इस बात का खुलासा? उस दिन किया गया जब chief justice of India S A Bobde ने रिकमेंड किया। रिकमेंड का मतलब होता है सिफारिश करना। Justice Ramana as his successor, successor का मतलब होता है कि भाई अब आपकी जगह कौन लेगा, आपका उत्तराधिकारी। तो chief justice of India S A Bobde ने जस्टिस रमन्ना की सिफारिश की है उनके उत्तराधिकारी के रूप में। तो जिस दिन उन्होंने अपने उत्तराधिकारी के रूप में जस्टिस रमन्ना की सिफारिश की, उसी दिन कोर्ट की वेबसाइट पे इस बात का खुलासा किया गया। किस बात का? कि भाई ये जो कंप्लेंट थी उनके खिलाफ उसको रिजेक्ट कर दिया गया है।
गोइंग बाय प्रोसीजर, कि भाई जो प्रोसीजर है, जो तरीका है, उसका पालन करते हुए, गोइंग बाय का, गोइंग बाय प्रोसीजर का मतलब हुआ कि भाई जो प्रोसीजर है उस प्रोसीजर को फॉलो करते हुए, अ कमिटी ऑफ थ्री जजेस, कि भाई जो भी प्रोसीजर है उस प्रोसीजर का पालन करते हुए अ कमिटी ऑफ थ्री जजेस मस्ट हैव इंक्वायर्ड, मस्ट हैव और उसके साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म का जब हम प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब है कि भाई ऐसा हुआ होगा। पास्ट के बारे में स्ट्रॉन्ग गैस करने के लिए हम प्रयोग करते हैं मस्ट हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म का। तो देखो एडिटोरियल कहता है कि भाई ठीक है, अगर प्रोसीजर, प्रोसीजर जो है उसका पालन करते हुए ऐसा जरूर हुआ होगा। क्या हुआ होगा कि एक इंक्वायरी कंडक्ट की गई होगी, उस इंक्वायरी में तीन जजेस की कमेटी बनाई गई होगी इन टू द चार्जेस, कि भाई जो भी चार्जेस लगाए गए थे, जो भी आरोप लगाए गए थे, इन आरोपों की जांच हुई होगी तीन न्यायाधीशों की कमेटी के द्वारा। The lack of transparency is based, अब देखो सुप्रीम कोर्ट जो है इस ब-, मामले में कि भाई कोई भी इस तरह की जांच सुप्रीम कोर्ट करता है ना, तो उसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं बरतता, गोपनीयता बरतता है। तो द लैक ऑफ का मतलब है कमी होना, किसकी? ट्रांसपा-, ट्रांसपेरेंसी, कि भाई पारदर्शिता की कमी होना क्यों है, ये आधारित है, is based on a 2003 judgement of the apex court. Apex का मतलब होता है उच्चतम, शीर्ष, है ना, अपेक्स कोर्ट का मतलब होता है सुप्रीम कोर्ट। तो देखो 2003 में सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया था, उस जजमेंट के आधार पे सुप्रीम कोर्ट गोपनीयता बरकरार रखता है, है ना। क्या जजमेंट था? दैट एनी इंक्वायरी, कि कोई भी जांच अंडर दिस प्रोसीजर, कि भाई ये जो इन हाउस इंक्वायरी होती है ना, तो इन हाउस इंक्वायरी यानी कि इन हाउस इंक्वायरी के दौरान जो प्रोसीजर फॉलो किया जाता है उसे सुप्रीम कोर्ट डिस्क्लोज नहीं करता है। Is meant only for the information, कि भाई ये जो इंटरनल इंक्वायरी होती है इसका मतलब होता है ये किसके लिए होती है, only for the information and satisfaction of the CJI, कि भाई ये जो इन हाउस इंक्वायरी होती है ये सिर्फ सूचना के लिए और संतुष्टि के लिए होती है, संतुष्टि के लिए कंडक्ट की जाती है किसकी, सीजेआई, कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की सूचना और उनकी संतुष्टि के लिए ये इन हाउस इंक्वायरी कंडक्ट की जाती है और इस इन हाउस इंक्वायरी को ओपन नहीं किया जाता है, है ना। ये इसके मतलब ये बात कही गई थी दो हज़ार, टू थाउजेंड थ्री में अपेक्स कोर्ट ने जजमेंट दिया गया था, तो उसी जजमेंट में ये बात कही गई थी कि भाई अगर इन हाउस इंक्वायरी की जाती है ना तो उसको ओपन करने की जरूरत नहीं है। And is not meant for the public, और ये सिर्फ सीजेआई के लिए होती है कि भाई ये जो इन, इन हाउस इंक्वायरी कंडक्ट की जाती है सीजेआई की इंफॉर्मेशन के लिए और उनके सेटिस्फैक्शन के लिए होती है, न कि आम जनता के लिए। And is not meant for public. However, हालांकि this may be an instance when not many will agree. Editorial कहता है कि ये जो घटना हुई है कि सीएम जगन मोहन रेड्डी के द्वारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण न्यायाधीश के खिलाफ आरोप लगाए गए हैं, ये जो घटना हुई है यह एक ऐसा उदाहरण हो सकता है, एक ऐसी घटना हो सकती है when not many will agree, जिस बात को लेकर ज़्यादा लोग सहमत नहीं होंगे। किस बात को लेकर सहमत नहीं होंगे? Agree with the confidentiality norm. Norm का मतलब है प्रावधान, कॉन्फिडेंशियलिटी यानी गोपनीयता से संबंधित। तो एडिटोरियल कहता है कि अभी हाल ही में ये जो घटना हुई है, इस घटना को लेकर कई लोग कॉन्फिडेंशियलिटी जो नॉर्म है उससे राजी नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि भाई ये मुद्दा थोड़ा सा बड़ा है। क्यों? क्योंकि आरोप जो लगाए गए हैं वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति पे लगाए गए हैं और आरोप जो लगाए गए हैं वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति द्वारा लगाए गए हैं कि भाई किसी सीएम के द्वारा किसी महत्वपूर्ण न्यायाधीश के खिलाफ आरोप लगाना मायने रखता है। द एलिगेशंस का मतलब है आरोप। Came from a person, editorial कहता है कि भाई ये जो आरोप लगाए गए हैं ये एक ऐसे पर्सन से आते हैं, एक ऐसे पर्सन ने लगाए हैं holding the high office of CM. Hold, hold का मतलब है भाई उसने पकड़ बना रखी है, holding the high office of CM, धारण किए हुए है कि भाई एक ऐसा व्यक्ति जो कि सीएम के ऑफिस है ना, जो कि सीएम का पद जिसने धारण किया हुआ है ना, जिस पद को वो होल्ड करता है, उस व्यक्ति ने आरोप लगाए हैं। एंड द क्रक्स, क्रक्स का मतलब होता है सार, ऑफ हिज ग्रीवेंस का मतलब होता है शिकायत। And the crux of his grievance, तो एडिटोरियल कहता है कि भाई मिस्टर जगन मोहन रेड्डी ने जो आरोप लगाए हैं, जो इल्जाम लगाए हैं, उनका सार क्या है। And the crux of his grievance was that the Andhra Pradesh high court was hostile to him. तो देखो उन्होंने ये आरोप लगाए हैं कि भाई उनका सार क्या है। उनका सार ये है कि उनका ये कहना है मिस्टर जगन मोहन रेड्डी का कि आंध्र प्रदेश का जो उच्च न्यायालय है वह जगन मोहन रेड्डी के प्रति शत्रुतापूर्ण था। हॉस्टाइल का मतलब होता है शत्रुतापूर्ण होना। तो मिस्टर जगन मोहन रेड्डी का कहना है कि आंध्र प्रदेश का उच्च न्यायालय मेरे प्रति शत्रुतापूर्ण रहा है। एंड हिज रेजिम, तो उन्होंने कहा कि भाई मेरे प्रति और मेरे सिस्टम के प्रति, रेजिम का मतलब होता है शासन, व्यवस्था। तो मिस्टर जगन मोहन रेड्डी का कहना है कि मेरे और मेरे शासन के प्रति आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट जो है वह शत्रुतापूर्ण रहा, शत्रुतापूर्ण था। क्यों? क्यों था शत्रुतापूर्ण? Due to the influence wielded by justice Ramana. देखो वील्ड का मतलब होता है प्रयोग करना, कि भाई जस्टिस रमन्ना जो है उन्होंने अपने प्रभाव का प्रयोग किया, इसके चलते Andhra Pradesh high court mister Jagan Mohan Reddy और उनके सिस्टम के प्रति शत्रुतापूर्ण था, है ना। ये एडिटोरियल कहना चाहता है। फर्दर, फर्दर का मतलब है कि भाई और आगे हम इन बात को ऐड कर सकते हैं और हम क्या कह सकते हैं। फर्दर ही अक्यूज्ड, ही अक्यूज्ड कि भाई मिस्टर जगन मोहन रेड्डी जो है उन्होंने आरोप लगाए हैं, उन्होंने इल्जाम लगाए हैं द जज ऑफ, अक्यूज्ड के साथ में अक्यूज्ड ऑफ, है ना, कि भाई ये आरोप लगाया गया है ना, अक्यूज्ड के साथ में ऑफ प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं। ही अक्यूज्ड द जज कि भाई मिस्टर जगन मोहन रेड्डी ने मिस्टर जस्टिस रमन्ना के ऊपर ये आरोप लगाए हैं ऑफ प्रॉक्सिमिटी। प्रॉक्सिमिटी का मतलब होता है क्लोजनेस, घनिष्ठता, with mister Reddy's political rival, कि मिस्टर जगन मोहन रेड्डी के जो राजनीतिक प्रतिद्वंद्वी हैं, राइवल का मतलब होता है आपका विरोधी, आपका प्रतिद्वंदी। तो मिस्टर जगन मोहन रेड्डी का कहना है कि मिस्टर जस्टिस रमन्ना जो हैं उनके मेरे विरोधियों के साथ में घनिष्ठ संबंध हैं। एंड अलीज्ड, और ये इल्ज़ाम लगाया है मिस्टर जगन मोहन रेड्डी ने मिस्टर जस्टिस रमन्ना पे, इन्वॉल्वमेंट ऑफ हिज फैमिली, कि मिस्टर जस्टिस रमन्ना जो हैं है ना, कि mister proximity with Mister Reddy's political rivals and alleged involvement of his family members in a land scam, कि भाई मिस्टर जो जस्टिस रमन्ना है ना, उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं वो शामिल थे, है ना, वो शामिल थे इन अ लैंडस्केप, कि भाई एक ज़मीन घोटाला हुआ दैट इन्वॉल्व, कि भाई एक ज़मीन घोटाला हुआ, क्या हुआ ज़मीन घोटाला, दैट इन्वॉल्व जिसमें क्या बातें शामिल थी, प्रायर नॉलेज का मतलब है पूर्व जानकारी होना, that Amaravati was to be declared, कि भाई Amaravati was to be declared, कि अमरावती को घोषित किया जाना था द स्टेट्स कैपिटल, कि भाई अमरावती को राज्य की राजधानी घोषित किया जाना था। ये जानकारी मिस्टर जस्टिस रमन्ना या उसके परिवार को थी। तब इन्होंने क्या किया कि भाई ये पता चली गया कि भाई अमरावती जो है वो राजधानी बनने वाली है, तो जिस जगह पे अमरावती यानी कि अमरावती नाम की जो जगह है उस जगह को राजधानी के राजधानी के रूप में सेलेक्ट किया जाना है। तो अब क्या करो कि अमरावती के आसपास की जो ज़मीन है उसे खरीद लो। क्यों? क्योंकि जब अमरावती स्टेट कैपिटल बनेगी तो वहाँ की ज़मीन की वैल्यू भी बढ़ेगी। तो इस बात की पूर्व जानकारी होते हुए ना, ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है पूरी की पूरी बातें है ना। एंड स्पेकुलेटिव, स्पेकुलेटिव का मतलब है अनुमान, स्पेकुलेशन जब आप लगाते हैं ना तो उसका मतलब होता है बाइंग ऑफ लैंड देयर, है ना, वहाँ पे ज़मीन का खरीदा जाना, बाइंग ऑफ लैंड देयर। तो यही पूरी की पूरी बात इसमें कही गई है कि इसी के साथ में ये, ये इल्ज़ाम भी जो है जज के ऊपर लगाए गए हैं कि मिस्टर रेड्डी जो हैं उनकी, कि भाई जजेस of proximity with mister Reddy, कि भाई मिस्टर रेड्डी के जो राजनीतिक प्रतिद्वंदी हैं उनके साथ जस्टिस रमन्ना जो है उनकी घ-, घनिष्ठता है। एंड उसके साथ ही ये इल्ज़ाम भी लगाए गए हैं, ये आरोप भी लगाए गए हैं कि मिस्टर जस्टिस रमन्ना का जो परिवार है, है ना, वह एक ज़मीन घोटाले में शामिल है। और वो ज़मीन घोटाला किस तरह से हुआ? वो ज़मीन घोटाला इस तरह से हुआ कि <coughs> दैट इन्वॉल्व, कि भाई वो इस तरह से हुआ ज़मीन घोटाला कि भाई ये इस बात की पूर्व जानकारी मिस्टर रमन्ना या उनके फैमिली मेम्बर्स को थी। क्या जानकारी थी कि भाई अमरावती को राजधानी घोषित किया जाना है, तो इस प्रकार के अनुमान लगाए गए कि वहाँ पे ज़मीन खरीद ली जाए। There is little to commend the requirement of confidentiality in a probe of this nature. There is little, editorial कहता है कमेंड का मतलब है प्रशंसा करना, द रिक्वायरमेंट ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी का मतलब है गोपन-, गोपनीयता। मतलब देखो यहाँ पे लिखा होता ना अ लिटिल, तो इसका मतलब है कि भाई हाँ थोड़ी बहुत प्रशंसा की जाती है, की जा सकती है। एडिटोरियल कह रहा है ए तो लगाया नहीं है यहाँ पे, देयर इज लिटिल, या लिटिल का मतलब होता है न के बराबर, कि मतलब न के बराबर प्रशंसा करने योग्य बात है कि भाई इस तरह की जो जांच होती है, इस तरह की जो प्रोब होती है, इस, इस तरह के, इस तरह का जो नेचर हो, a probe of this nature, कि इस तरह की जो जांच होती है उसमें गोपनीयता की जरूरत की प्रशंसा न के बराबर कर सकते हैं, यानी कि प्रशंसा करने का कोई सवाल ही नहीं उठता। There is little to comment कि भाई इसकी क्या प्रशंसा करें, मतलब कि कॉन्फिडेंशियलिटी की जरूरत है इसमें, है ना, इस बात की प्रशंसा करने की कोई क्यों। As the dismissal of the complaint, डिसमिसल का मतलब है खारिज किया जाना ऑफ द कंप्लेंट, कि भाई कंप्लेंट का खारिज किया जाना। इप्सो फैक्टो, इप्सो फैक्टो का मतलब है अपने आप में, ये इप्सो फैक्टो का मतलब है एक फैक्ट है ये, इप्सो फैक्टो का मतलब है कि अपने आप में ये प्रूव कर देता है ना कि भाई स्वतः इस बात से सिद्ध हो जाता है। इप्सो फैक्टो मीन्स दैट, और इसको हम ढंग से समझ सकते हैं कि भाई इप्सो फैक्टो का मतलब है बाय द फैक्ट, इस तथ्य से ये स्पष्ट हो जाता है, by the fact, by that fact या द फैक्ट, कि भाई इस तथ्य से ये स्पष्ट हो जाता है, means that a serving CM has levelled false. Editorial कहता है कि भाई इस जांच का डिसमिस कर दिया जाना ये बताता है, क्या बताता है जांच का डिसमिस कर दिया जाना, ये बताता है कि सीएम ने जो चार्जेस लगाए थे वे झूठे थे, है ना, ये तथ्य है ना। इप्सो फैक्टो का मतलब है कि भाई बाय दैट फैक्ट, है ना, ये अपने आप में सिद्ध कर देता है इस बात को। ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई इस तरह की जो जांच है उसका डिसमिस किया जाना वो अपने आप में इस तथ्य को प्रमाणित करता है कि a serving CM, serving CM का मतलब है वर्तमान में जो सेवा कर रहा है, वर्तमान में जो सीएम है, हैज लेवल्ड, लेवल का मतलब है यहाँ पे लगाना, has levelled false and motivated charges, CM has levelled false and motivated charges against. तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है इस कंप्लेंट को खारिज किया जाना अपने आप में इस बात को सिद्ध करता है, है ना, इस फैक्ट को प्रमाण, इस फैक्ट को प्रमाणित करता है, इस फैक्ट की पुष्टि करता है कि वर्तमान में जो सर्विंग सीएम है उसने जो चार्जेस लगाए हैं वे चार्जेस क्या हैं, फॉल्स हैं, झूठे हैं और मोटिवेटेड हैं, वो प्रेरित हैं। और किसके खिलाफ लगाए गए हैं वे charge, against a senior supreme court जज, कि एक वरिष्ठ सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ, है ना, एज वेल एज साथ ही साथ those in the high court, कि भाई एक सीनियर सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ, इसके अलावा वे लोग जो कि हाई कोर्ट के जज हैं उनके खिलाफ जो चार्जेस लगाए गए हैं वे चार्जेस, है ना, सीएम ने चार्जेस जो लगाए हैं वे चार्जेस झूठे हैं और मोटिवेटेड है, ये अपने आप में प्रमाणित हो जाता है इस शिकायत को खारिज किए जाने से। Mister Reddy is surely in contempt of court if the committee found no merit in the allegations. Editorial कहता है कि भाई मिस्टर जगन मोहन रेड्डी जो हैं वे निश्चित रूप से अदालत की अवमानना के दोषी हैं। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मतलब होता है अदालत की अवमानना। इफ द कमेटी फाउंड, कि भाई इंटरनल कमेटी जो बनी और उस इंटरनल कमेटी ने मिस्टर जगन मोहन रेड्डी की शिकायत की जांच की और शिकायत की जांच करने के बाद उनकी शिकायत को खारिज कर दिया, तो निश्चित रूप से मिस्टर जगन मोहन रेड्डी जो है अदालत की अवमानना के अंतर्गत आते हैं। अगर जो कमेटी है उसने कोई भी गुण नहीं पाया, no merit in the allegations, कि भाई जो भी एलिगेशंस मिस्टर जगन मोहन रेड्डी की तरफ से लगाए गए थे उन एलिगेशंस में अगर कमेटी ने कोई भी खास बात नहीं पाई तो निश्चित रूप से मिस्टर जगन मोहन रेड्डी जो हैं वे अदालत की अवमानना के दोषी हैं। That he raised in a signed affidavit, है ना, उन मुद्दों की बात कर रहे हैं हम, उन एलिगेशंस की हम बात कर रहे हैं, दैट ही रेज्ड जो कि उन्होंने उठाए, in a signed affidavit. Affidavit का मतलब है हलफनामा, शपथ पत्र, यानी कि उन्होंने क्या किया, आरोप लगाए, आरोप लगाने के बाद में उन्होंने खुद हस्ताक्षर करके एफिडेविट बनाया, पूरा की पूरा हलफनामा बनाया और उस हलफनामे को एक तरीके से सबमिट किया। तो वो जो भी बातें, जो भी बातें रखी गई उन्होंने, है ना, तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई अगर वास्तव में कमेटी ने ये पाया कि उनके जो भी एलिगेशंस हैं, है ना, उन्होंने अपने एफिडेविट में, अपने साइंड एफिडेविट में जो भी बातें या जो भी मुद्दे, जो भी कंप्लेंट उठाई हैं, उन बातों को अगर खारिज कर दिया पूरी कमेटी ने, एक भी अगर विशेषता नहीं देखने को मिली, तो निश्चित रूप से मिस्टर जगन मोहन रेड्डी जो हैं वे अदालत की अवमानना के दोषी हैं। Should the confidentiality rule always hold the field? देखो होल्ड द फील्ड, इस होल्ड द फील्ड का मतलब होता है महत्वपूर्ण होना, है ना, रिमेन द मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण होना। एडिटोरियल कहता है कि क्या, कि क्या ऐसा होना चाहिए, कंडीशन है ना, यहाँ पे शुड आया कंडीशन दिखाने के लिए। कॉन्फिडेंशियलिटी रूल का मतलब होता है गोपनीयता का नियम, यानी कि कई ऐसे बातें हैं जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट बात को सार्वजनिक नहीं करता, वहाँ पे कॉन्फिडेंशियलिटी रूल का पालन करता है। तो एडिटोरियल कहता है कि क्या ये जो कॉन्फिडेंशियलिटी रूल है ये हमेशा सर्वाधिक महत्वपूर्ण होना चाहिए। Is it possible to dismiss the allegations without disclosing who were heard as witnesses and what material was considered as evidence? Is it possible, क्या ये संभव है टू डिसमिस द एलिगेशंस, कि जो भी आरोप हैं, जो भी इल्जाम हैं, उनको खारिज कर दिया जाए, विदाउट डिस्क्लोजिंग, बिना ओपन किए, डिस्क्लोजिंग का मतलब है ओपन करना, विदाउट, बिना ओपन किए, who were heard as witness, कि भाई किन लोगों को गवाह के रूप में सुना गया सुनवाई के दौरान, and what material was considered, considered का मतलब है मानना, एज एविडेंस, और क्या वो मटेरियल था जिसको प्रमाण के रूप में माना गया, कि भाई क्या मटेरियल था, है ना, कौन से दस्तावेज थे जिनको एविडेंस माना गया, कौन से लोग थे जिनकी गवाही ली गई, इन सब का खुलासा किए बिना जो भी एलिगेशन है उनको डिसमिस करना क्या संभव है? Was mister Reddy given an opportunity, कि क्या मिस्टर जगन मोहन रेड्डी जो हैं उन्हें ये अवसर उपलब्ध कराया गया to substantiate his charges. Substantiate का मतलब होता है प्रूफ करना, साबित करना, कि क्या मिस्टर जगन मोहन रेड्डी को ये अपॉर्चुनिटी दी गई, ये अवसर दिया गया कि वे अपने आरोपों को साबित करें। And does he get to know the conclusions, और ठीक है ये जो इंटरनल कमेटी के द्वारा जो जांच की गई उसने जो कंक्लूजन निकाला, क्या उन वे कंक्लूजन जो है मिस्टर जगन मोहन रेड्डी को उपलब्ध होंगे? And does he get to know the conclusion, कि भाई जो भी इस इस कमेटी ने जो भी निष्कर्ष निकाला उसका जो भी कंक्लूजन रहा, जो भी सार रहा, तो क्या वो सार मिस्टर जगन मोहन रेड्डी को प्राप्त होता है, क्या वे उसका सार उनको मिलेगा?
द अनसेवरी चार्जेस, है ना, अनसेवरी का मतलब होता है बेस्वाद, बहुत ही फीका, कि भाई ठीक है ये चार्जेस जो हैं वो बहुत ही गलत कह सकते हो आप उन्हें। The unsavoury charges are bound to, bound to का मतलब होता है बाध्य होना, कम अप, कम अप का मतलब है फिर से उठेंगे ये चार्जेस, इन सम फॉर्म, किसी अन्य रूप में, और द अदर अगेन। एडिटोरियल कहता है कि भाई ये जो चार्जेस लगाए गए हैं, है ना, कि भाई इस बात की आप पक्की बाध्यता समझो कि ये जो चार्जेस, ये जो आरोप लगाए गए हैं, ये आरोप किसी न किसी रूप में फिर दोबारा से किसी न किसी रूप में उठेंगे, फिर दोबारा से किसी न किसी रूप में खड़े होंगे। The Andhra Pradesh government has appealed, कि भाई आंध्र प्रदेश की सरकार ने अपील की है, याचिका की है अगेंस्ट, किसके खिलाफ, अ हाई कोर्ट जजमेंट, कि भाई उच्च न्यायालय के जजमेंट के खिलाफ, that stayed a police investigation, कि भाई दैट स्टेट, कि भाई भाई ये जो उच्च न्यायालय है, आंध्र प्रदेश का जो उच्च न्यायालय है, उसकी तरफ उसने क्या किया था, स्टे लगा दिया था, रोक लगा दिया था, किस बात पे, अब police investigation in the Amaravati land issue, कि भाई ये जो अमरावती के ज़मीन से जुड़ा हुआ जो मुद्दा था, इसमें जो पुलिस इन्वेस्टिगेशन की जा रही थी, उस पुलिस इन्वेस्टिगेशन पे स्टे लगा दिया था, रोक लगा दिया, रोक लगा दी थी किसने, आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने। तो इस रोक के खिलाफ आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने अपील की थी। Mister Reddy faces prosecution, prosecution का मतलब है अभियोग, इल्जाम, कि भाई mister Reddy faces prosecution in corruption cases himself, कि मिस्टर रेड्डी जो है वे खुद स्वयं उनके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप हैं। मिस्टर रेड्डी जो हैं वे सामना करते हैं किस बात का, उनके ऊपर इस बात का अभियोग है करप्शन केसेस हिमसेल्फ, कि मिस्टर रेड्डी के ऊपर, मिस्टर रेड्डी स्वयं जो है वे भ्रष्टाचार के आरोपों का सामना करते हैं, उनके ऊपर खुद जो है भ्रष्टाचार के आरोप लगे हुए हैं। अ की अलिगेशन, एक महत्वपूर्ण इल्जाम जो मिस्टर जगन मोहन रेड्डी के खिलाफ है वो ये इज दैट, वो क्या है, इज हिज एनिमोसिटी, एनिमोसिटी का मतलब है शत्रुता, टुवार्ड्स जस्टिस रमन्ना, कि भाई एक इल्जाम उनके ऊपर ये है कि मिस्टर जगन मोहन रेड्डी की जो शत्रुता है किसके प्रति, जस्टिस रमन्ना के प्रति, वो कहाँ से उठती है, वो कहाँ से पैदा होती है, वो यहाँ से उठी है, अराइजेस फ्रॉम एन ऑर्डर। भाई क्या हुआ था, एक ऑर्डर पास किया गया था that a bench headed by the latter, latter का मतलब होता है बाद वाला, एक वाक्य अगर लिखा जाए उसमें दो व्यक्तियों का जिक्र किया जाए तो पहले वाले व्यक्ति को बोलते हैं फॉर्मर और दूसरे वाले व्यक्ति को बोलते हैं लेटर। तो ये यहाँ पे लेटर आया है जस्टिस रमन्ना के लिए। देखो क्या हुआ था, एक ऑर्डर पास किया गया था, है ना, एक पीठ के द्वारा, एक बेंच के द्वारा, हेड, हेडेड का मतलब है उसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे, जस्टिस रमन्ना कर रहे थे, जस्टिस रमन्ना हेड पास्ट। तो एक बेंच के द्वारा एक ऑर्डर पास किया गया था, उस बेंच की, उस बेंच के हेड थे जस्टिस रमन्ना।
उस ऑर्डर में क्या कहा गया था? That cases involving elected representatives be expedited. Expedite का मतलब होता है शीघ्रता करना, जल्दी करना। तो देखो उस ऑर्डर में जस्टिस रमन्ना ने कहा था कि ऐसे केसेस, ऐसे केसेस जिनमें कि जनता के चुने हुए प्रतिनिधि शामिल हैं, उन केसेस में शीघ्रता दिखाई, दिखाना चाहिए, उन केसेस में अदालत के द्वारा शीघ्रता की जानी चाहिए। तो इस ऑर्डर को लेकर एनिमोसिटी, शत्रुता पैदा हुई थी किनके बीच में? जस्टिस रमन्ना को, जस्टिस रमन्ना और जगन मोहन रेड्डी के बीच में। ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है। एक की allegation against him is that कि भाई उनके खिलाफ जो एक मुख्य आरोप है, मुख्य इल्जाम है, वो ये कि उनकी शत्रुता जस्टिस रमन्ना के प्रति कहाँ से उठ रही है। अराइज फ्रॉम का मतलब है पैदा होना, उठना, खड़े होना। तो वो जो शत्रुता है वो एक ऑर्डर से निर्मित हुई, और वो ऑर्डर क्या था? वो ऑर्डर था जो कि जस्टिस रमन्ना की बेंच के द्वारा, है ना, जस्टिस रमन्ना उसके हेड थे, उस उनके द्वारा एक ऑर्डर पास किया गया था, और उस ऑर्डर में जस्टिस रमन्ना ने कहा था कि भाई ऐसे केसेस जिनमें जनता के चुने हुए प्रतिनिधि शामिल हैं, उन केसेस में शीघ्रता करनी चाहिए, है ना, उन केसेस को जल्दी से जल्दी निपटाना चाहिए। इन अ सेपरेट डेवलपमेंट, एक और बात हम समझ लें, इन अ सेपरेट डेवलपमेंट का मतलब है कि भाई एक और विकास हम देखें, एक और, है ना, एक और बात हुई थी, अब बिल्कुल ही अलग बात है वो, उसमें क्या था, वो पूरा की पूरा मुद्दा क्या था? The high court had also ordered a CBI probe, कि भाई उच्च न्यायालय ने, आंध्र प्रदेश के उच्च न्यायालय ने क्या किया था, एक सीबीआई प्रोब का मतलब है जांच, प्रोब इनटू, है ना, ध्यान रखना प्रोब के साथ में इनटू प्रीपोजिशन का प्रयोग, कि भाई सीबीआई ने क्या किया था कि भाई आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय ने एक सीबीआई जांच का आदेश दिया था, किसके अंतर्गत? Into social media post targeting जजेस, कि भाई जो भी सोशल मीडिया पोस्ट डाली जाती है ना फेसबुक पे या ट्विटर पे, है ना, और ना, उनमें निशाना बनाया जाता है जजेस को, कि भाई एक उच्च न्यायालय की तरफ से एक ऑर्डर जारी किया गया था कि भाई सीबीआई जांच की जाए उन सोशल मीडिया पोस्ट्स के अगेंस्ट जिनमें कि जजेस को निशाना बनाया गया है ना। तो एक ये मुद्दा भी है। The charges being bandied about, देखो बैंडी अबाउट का मतलब होता है खुले आम डिस्कस करना। भाई जब क्या होता है, कोई भी मुद्दा जो है, कोई भी बात जो है, है ना, वो आम तौर पे जो है डिस्कस की जाती है ना, सभी लोग उसकी चर्चा करते हैं, तो उसको बोलते हैं बैंडी अबाउट, है ना, कि काफ़ी लोग, है ना, एक कैजुअल वे में जब किसी बात के डिस्कस, किसी बात को डिस्कस करते हैं। The charges are being bandied about are overtly, overtly का मतलब है बिल्कुल प्रकट रूप में, है ना, बिल्कुल स्पष्ट रूप से, बिल्कुल खुल्लम खुल्ला, overtly political. The charges being bandied about are overtly political. तो एडिटोरियल क्या कह रहा है कि भाई ये जो भी आरोप हैं इनके बारे में इस तरह की बातें की जा रही हैं, इस तरह, इस तरह लोग जो है, काफ़ी सारे लोग जो है इस तरह की चर्चा कर रहे हैं कि ये जो आरोप हैं यह प्रत्यक्ष रूप से राजनीतिक है, है ना, कि भाई राजनीतिक कारणों से संबंधित हैं ये आरोप। And the episode has become unpleasant, और ये पूरा की पूरा जो घटनाक्रम है यह अनप्लेजेंट हो गया है ना, कि मतलब बहुत ही एक तरीके से बेकार सा हो गया है पूरा की पूरा मामला, पूरा की पूरा एक तरीके से आप कह सकते हो कि पूरा की पूरा इससे जो है माहौल खराब हुआ है।
Not with standing के बावजूद, नॉट विद स्टैंडिंग का मतलब होता है के बावजूद, द कॉन्फिडेंशियलिटी नॉर्म, कॉन्फिडेंशियलिटी नॉर्म का मतलब है गोपनीयता का प्रावधान, लेड डाउन का मतलब है निर्धारित करना, for in house probes, in house probe, probe का मतलब है जांच और इन हाउस का मतलब है इंटरनल, है ना। तो एडिटोरियल क्या कहता है कि भाई ठीक है, इन हाउस प्रोब से जुड़े हुए गोपनीयता के जो प्रावधान निर्धारित किए गए हैं उन प्रावधानों के बावजूद it behoves the court, court को ये शोभा देता है। बिहोव का मतलब होता है शोभा देना, उचित होना, अप्रोप्रिएट होना, ये होता है बिहोव का मतलब, है ना। बिहोव का मतलब है कि भाई ये ड्यूटी बनती है आपकी, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, ठीक है, कि जो इन हाउस प्रॉप्स होती हैं उनके तहत ये कॉन्फिडेंशियलिटी नॉर्म निर्धारित किया गया है, लेकिन इसके बावजूद अदालत की ये जिम्मेदारी बनती है टू डिमॉन्स्ट्रेट, कि अदालत प्रदर्शित करे, किस चीज़ को प्रदर्शित करे, दैट जस्टिस वाज बोथ, कि भाई न्याय जो है बोथ डन, कि न्याय किया भी गया and was seen to be done, और न्याय होता हुआ देखा भी गया। भाई ठीक है, अदालत की जिम्मेदारी बनती है कि ठीक है न्याय को होना भी चाहिए, न्याय किया जाना चाहिए, जस्टिस वाज बोथ डन, कि जस्टिस न्याय हो भी सही, न्याय को किया भी जाए और न्याय किस तरह से हुआ वो पूरी की पूरी प्रक्रिया देखी जाए लोगों के द्वारा, ये बात भी अदालत को सुनिश्चित करनी चाहिए। तो ये था हमारा फर्स्ट एडिटोरियल। सेकंड एडिटोरियल हमारा संबंधित है, देखते हैं किससे, डेडली ट्रेल। देखो डेडली का मतलब होता है बहुत ही घातक, है ना। ट्रेल, ट्रेल का मतलब होता है मंजर, निशान। जैसे एक भयानक तूफान आए और वो तूफान अपने पीछे जो निशान छोड़ जाता है ना, उनको बोलते हैं ट्रेल। तो इसका मतलब क्या हुआ, डेडली ट्रेल का मतलब है बहुत ही घातक निशान। देखो इस, ये एडिटोरियल किस बात से संबंधित है। अभी हाल ही में क्या हुआ कि मुंबई में, मुंबई में गुरुवार की रात को क्या हुआ कि एक प्राइवेट कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल था, वह आग की चपेट में आ गया। उसी से संबंधित पूरी की पूरी चर्चा इस एडिटोरियल में की गई है कि भाई the Mumbai hospital fire shows, कि मुंबई के हॉस्पिटल में गुरुवार की रात को जो आग लगी वो ये दिखाती है दैट इंडिया नीड्स, कि भारत को ज़रूरत है to make public safety an absolute value, कि भारत क्या करे, लोगों की जो सुरक्षा है, पब्लिक जो सेफ्टी है, उसको सर्वाधिक महत्व दे। ये पूरी की पूरी बात इसमें की गई है कि भाई ये आग लगी, किस तरह से लगी और हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए।